कलमना पुलिस थाना अंतर्गत आने वाले क्षेत्र में घर में भांजी को अकेला पाकर मामा ने छेड़छाड़ की। इस मामले की शिकायत करने पर पुलिस ने मामा के खिलाफ छेड़छाड़ व पॉक्सो एक्ट के तहत मामला दर्ज कर मामा को गिरफ्तार कर लिया है। बताया जाता है कि पीड़ित बालिका की दादी के कारण बड़ी अनहोनी टल गई।
पुलिस के अनुसार बारह वर्षीय बालिका से उसके मामा ने आठ नवंबर को शाम करीब साढ़े पाँच बजे छेड़छाड़ की। दरअसल सोमवार को बालिका की मां काम पर गई थी। इस दौरान बालिका का मामा घर पर लौटा। उस समय बालिका मकान की ऊपरी मंजिल पर कमरे में पढ़ाई कर रही थी। उसकी दादी आंगन में झाड़ू लगा रही थी। इस दौरान मामा ने आवाज देने पर भांजी ने दरवाजा खोलते ही वह कमरे में घुस गया और भांजी से छेड़छाड़ करने लगा तथा शोर मचाने पर उसे जान से मारने की धमकी देने लगा। बालिका की आवाज सुनकर दादी कमरे में पहुंची और मामा को अर्धनग्न अवस्था में देखकर उसे जमकर फटकार लगाई। शाम को बालिका की मां को मामा की करतूत के बारे में पता चलने पर उसने कलमना थाने में शिकायत की। इस संदर्भ में सहायक पुलिस निरीक्षक अरविंद पवार ने अधिक जानकारी साझा की।
नऊ अकरा दोन हजार एकवीस रोजी संध्याकाळी साडेपाचच्या दरम्यान भारतनगर पोस्टे कळमना हद्दीमध्ये येथे एक आरोपी आपली भाची बारा वर्षाची पीडित मुलीला आपल्या वरच्या रूममध्ये नेऊन तिच्यासोबत गैरकृत्य करण्याचा प्रयत्न केला, परंतु भाच भाची ही बारा वर्षाची असल्याने ती आरडाओरड करून घराच्या बाहेर पळून आली. आजूबाजूचे लोक जमले आणि त्या पीडितीचे मुलीने पोलीस स्टेशन कळमना येथे रिपोर्ट दिल्यावरून त्या रिपोर्टवरून पोलीस स्टेशन अपक्रमांक आठशे त्र्याण्णव अब्लिक एकवीस कलम तीनशे चौपन्न, तीनशे चौपन्न अ, तीनशे चौपन्न ब आणि पोस्को आठ बारानुसार पोस्टे कळमनाला गुन्हा दाखल करण्यात आला असून सध्या गुन्हा तपासावर आहे. सदर गुन्ह्यातील आरोपीस अटक करून माननीय न्यायालयामध्ये हजर करण्यात आले आहे. लवकरच यामध्ये दोषारोपपत्रे माननीय न्यायालयात सादर करण्यात येईल.
पुलिस ने मामले में शिकायत दर्ज कर आरोपी को गिरफ्तार करने में कामयाबी हासिल की। हालांकि दुष्कर्म के ऐसे मामलों से कहीं न कहीं कई सवालिया निशान खड़े हो रहे हैं। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ दिशा हटवार, B C N news nagpur.